हेलो फ्रेंड्स मैं श्का आप सभी का इस वीडियो पर स्वागत करती हूँ आधम नाश्थे के लिए चटपट बनने वाला हान वो बनाएंगे हान वो बनाने के लिए सबसे पहले एक पावल में एक कप सूजी दो तिहाई कप दही एक पारिक कटा हुआ प्यास एक पारिक कटी हुआ शिम्ला मिल्च एक पारिक कटा हुआ गाजर एक चमच खिसा हुआ अद्रक ज्वाद नुसार नमक एक चमच हल्दी पावडर एक चमच लार्मिश पावडर और कुछ कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और मिला लेंगे दही डालने के बाद ये थोड़ा गाड़ा हो गया है इसलिए इसमें थोड़ा से पानी डाल देंगे थोड़ा से पानी और डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे हम इसे तब तक मिलाएंगे जब तक इस सौफ्ट ना हो जाए अब इसे ठक कर 10 मिन्ट के लिए रख देंगे 10 मिन्ट हो चुकी है अब एक बार बैटर को देख लेते हैं इसे थोड़ा चला लेंगे देखें ये कितना सौफ्ट बना है ध्यान रहे हम इसके कंसिस्टेंसी इतनी ही रखेंगे अगर ये थोड़ा गाड़ा हो तो अब अपने अगॉर्डिंग इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर इसे मिला सकते हैं अब एक पैन लेंगे और उसे गरम करेंगे पैन को गरम होने देंगे अब पाउल में एक चमच गीनो फ्रूट सोल डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे ध्यान राय में से डालते ही जल्दी से मिला लेंगे पैन भी गरम हो चुका है अब पैन में एक चमच देल डालेंगे अब इसमें आदा चमच राई दो से तीन कटी होई हरी मिर्च और चैसे साथ करी पता डालकर थोड़ा फ्राई कर लेंगे अब पैटर को पैन में डाल देंगे हम गैस को एक तब लो ही रखेंगे इसे टैप करते हुए इसे एक लेवल में कर देंगे अब इसे ढख देंगे और 10-15 मिर्ट के लिए बेख होने देंगे 10-15 मिर्ट हो चुके हैं अब इसे खोल कर देख लेंगे अब एक चाकू लेंगे और चाकू को हांड़ो के अंदर डाल कर देखेंगे देखें चाकू एक तम साफ निकला है इसका मतलब भी तयार है अगर चाकू उपर थोड़ी सी पिछिपचे बहाट होती तो हम इसे दुबारा से टक कर बेख होने देते अब एक प्लेट लेंगे और उसे पैन के उपर इस तरीकी से रख कर एक कपड़ी से पकड़ लेंगे क्योंकि यह काफी गरम है अब पैन को इस तरीकी से पलट कर हांट वो को प्लेट पर निकाल लेंगे अब पैन में थोड़ा चा ओईल डालेंगे और हांट वो को दूसरी साइट से पैन पर रख देंगे अब इसे ठख देंगे और दो से तीर मिट के लिए बेख होने देंगे करीब दो मिनिट हो चुकी है अब इसे खोल कर देख लेते हैं यह तयार है अब कैस बंद कर देंगे इसे तुड़ा ठंडा होने देंगे यह अलका ठंडा हो चुका है अब इसे एक प्रेट में निकाल लेंगे अब इसे काट लेंगे आप इसे किसी भी शेप में काट सकते हैं हांड वो बनकर तैयार है आप इसे मॉर्णिंग में एज़ ब्रेकफस्ट इजिली रेडी कर सकते हैं आप इसे जरूर आएगे ज़ेगा यह बहुत इजिली बन जाता है और टेस्टी भी होता है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आयो तो इस वीडियो को लाइक और शेनल को सब्स्ट्राइब करना ना भूलें विलते हैं नेक्स्ट वीडियो में